गुड मॉर्निंग एवरीवन बच्चों, होमवर्क किया होगा तो चलिए कंटिन्यू करते हैं क्वेश्चन आंसर। क्वेश्चन है, पाठ के आधार पर बताइए कि हमारा समाज विधवा के साथ कैसा व्यवहार करता है। भक्तिन पाठ को पढ़कर पता चलता है कि हमारा समाज विधवा को अपना शिकार मानता है। कोई भी व्यक्ति, चाहे अपना हो या पराया, उसके साथ सम्मानपूर्ण व्यवहार नहीं करता। भक्तिन के जेठ और जिठौत उसकी घर संपत्ति पर कब्जा करना चाहते हैं। उसकी लड़की के विधवा होने पर तो उसे नोच कर खाने के लिए तैयार हो जाते हैं। इसमें पुरुषों के साथ महिलाएँ भी शामिल हैं। यहाँ तक कि गाँव की पंचायतें भी विधवाओं की लाज की रक्षा नहीं करती। नेक्स्ट क्वेश्चन, तीतरबाज युवक द्वारा भक्तिन की बेटी पर धावा बोलने के पीछे कौन दोषी है? तीतरबाज युवक भक्तिन की बेटी पर धावा बोलता है। वह विधवा युवती को घर में अकेला पाकर उसके घर में घुसता है और इस बुराई के पीछे भक्तिन के जेठ और जिठौत हैं। वे सब मिलकर भक्तिन के खेतों और पशुओं के मालिक बनना चाहते हैं। अतः हम कह सकते हैं कि घर के चिराग ने ही घर में आग लगा दी। तो ये बात बिल्कुल सही है कि विधवा के साथ बाहर वाले तो दूर, घर वाले भी किस तरह से उसके पीछे लगे होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, पाठ के आधार पर पंचायत के व्यवहार पर टिप्पणी कीजिए। पाठ के आधार पर हम कह सकते हैं कि पंचायत के सदस्यों के पास न तो न्याय करने की दृष्टि है, न इच्छा शक्ति। उनका न्याय न्याय का मजाक है। वे अत्याचारी और अत्याचारग्रस्त दोनों को एक समान मानकर बात पर लीपापोती कर देते हैं। उनका न्याय कुछ इसी प्रकार का होता है जैसा कि सीता को रावण से विवाह करने का निर्देश देना, क्योंकि वह अशोक वाटिका में रही थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, भक्तिन में आत्मसम्मान का भाव प्रबल था, सिद्ध कीजिए। भक्तिन आत्मसम्मान से जीना चाहती थी। वह किसी भी परिस्थिति में नीचा देखना नहीं जानती थी। उसने अपने जेठ और जेठौतों के साथ खम ठोक कर लोहा लिया और जब पंचायत ने उसको नीचा दिखाया तो भी उसने हार नहीं मानी। वह कमाने के लिए शहर चली गई। महादेवी वर्मा के पास रहकर भी वह स्वाभिमान से रही। भक्तिन तर्कशील थी, प्रमाणित कीजिए।
भक्तिन तर्कशील थी, इसमें कोई संदेह नहीं। वह जिस बात को मानती थी, उसे पूरी शक्ति के साथ कहती थी। यहाँ तक कि वह घर में इधर उधर रखे पैसों को मटकी में डाल देती थी और भक्तिन को जब महादेवी वर्मा समझाती कि यह चोरी है, ऐसा नहीं करना चाहिए तो वह इसे पैसे संभालना मानती है। यहाँ तक कि जब वह केश मुंडवाने, हर वीरवार को केश मुंडवाती थी, महादेवी वर्मा ने उसे रोकना चाहा, लेकिन उसने शास्त्रों का हवाला दिया कि तीर्थ गए मुंडाए सिद्ध, और महादेवी वर्मा को उसके आगे चुप होना पड़ा। तो यह बात सही है कि भक्तिन अपने पक्ष में तर्क देना बखूबी से जानते थे। बच्चों, होमवर्क यही है। Revise question answer. Thank you.